Hello guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों, RBI Assistant के लिए काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि हमें कहाँ से फॉर्म फिल करना चाहिए। दूसरा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो है एलपीटी को लेकर कि सर एलपीटी का क्या रोल होगा, और तीसरी ज़रूरी चीज़ है कि हमें सेंटर कहाँ पर चूज़ करने को मिलेगा अगर हम मुंबई से अप्लाई कर दें या फिर कानपुर एंड लखनऊ से अप्लाई करें। तो वो तीनों डाउट मैं यहाँ पर आपके क्लियर करूँगा। देखो गाइस, सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि ये जो आपका नोटिफिकेशन आया हुआ है इसमें 17 तारीख से आपको फॉर्म भरने हैं, 8 मार्च तक आप लोग फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ये देखो आपकी अलग-अलग ऑफिसेस में वैकेंसीज आई हुई हैं। देखो इसमें टोटल जो है 950 वैकेंसीज है हमारी। अहमदाबाद में आप देख लो कि आपकी टोटल 35 हैं, बेंगलुरु में 74 हैं। तो आप किसी भी एक ऑफिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है, जिस ऑफिस के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की एलपीटी आपको आनी चाहिए। एलपीटी में अगर आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे तो आप डिस्क्वालीफाई माने जाओगे। अब मैं आपको उस पेज पर ले चलता हूं जहां पर इन्होंने एलपीटी वाले क्लॉज को अच्छे से मेंशन कर रखा है। लिखा है LPT, the candidate provisionally shortlisted from the main online examination will have to undergo a LPT. ठीक है, जिनका मेन क्वालिफाई होगा उनको एक एलपीटी देना होगा। अब जैसे आप अहमदाबाद ऑफिस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो गुजराती में आपका एलपीटी होगा, बेंगलुरु वाले कन्नड़ा में होगा, भोपाल का हिंदी में होगा, और भुवनेश्वर का ओड़िया में होगा, और चंडीगढ़ का पंजाबी स्लैश हिंदी। देखो इसका मतलब हुआ कि कोई भी एक, या तो आप हिंदी या तो आप पंजाबी, कोई भी एक में आप अपना एलपीटी दे सकते हो, दोनों आनी कंपलसरी नहीं है। ऐसे ही गुवाहाटी में असमीज, बंगाली, खासी, मणिपुरी, बोडो, मिजो, हैदराबाद में तेलुगु है, जयपुर में हिंदी है। देखो हिंदी जहां पर है मैं एक बार सर्कल बना दे रहा हूं सो that आप लोग यहां पर देख लो। और जैसे आप जिस ऑफिस के लिए अप्लाई करने वाले हो, जैसे आप जयपुर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको चूज करने को मिलेंगे कोई भी दो स्टेट, और उन दो स्टेट में आपके प्रीलिम्स के सेंटर्स होंगे। ठीक है, ये चीज मैं आपको लाइव प्रूफ यहाँ पर दिखा भी दूंगा। और कोलकाता में बंगाली, नेपाली कोई भी एक हो, मुंबई में मराठी और कोंकणी। तो जो लोग मुंबई से अप्लाई करना चाहते हैं वहां पर केवल दो ऑप्शन है, एक मराठी रीजन वाले कैंडिडेट और दूसरा कोंकणी। ठीक है, ये आप यहाँ पर देख लो। नागपुर में हिंदी का ऑप्शन है, मराठी और हिंदी। न्यू दिल्ली में केवल हिंदी, पटना में हिंदी और मैथिली, और जो आपका तिरुवनंतपुरम रीजन नीचे है उसमें मलयालम है। ठीक है, अब जैसे देखो यहाँ पर अगर आप मुंबई के लिए अप्लाई करोगे तो देख लो कहाँ पर मुंबई है, ये है भोपाल है आपका, और गुवाहाटी, मुंबई। मुंबई में टोटल 128 पोजीशन है, लेकिन आपको मराठी या कोंकणी में से कोई एक लैंग्वेज में एलपीटी देना होगा, तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। और अगर आप नागपुर के लिए कर रहे हो तो नागपुर में 56 है, हिंदी रीजन वाले नागपुर में दे सकते हैं। अब एक बार सेंटर वाला समझ लो कि सेंटर का क्या सिस्टम है। जैसे अगर आपने चूज कर लिया कि मुझे अप्लाई करना है कानपुर एंड लखनऊ के लिए, तो गैस कानपुर एंड लखनऊ के लिए आपको केवल दो स्टेट मिलने हैं जिसमें आप अपना फेज वन प्रीलिम्स का पेपर देने जाओगे, उत्तर प्रदेश या फिर उत्तराखंड। तो अगर आप उत्तर प्रदेश चूज कर लोगे तो यहाँ पर आपके सेंटर आएंगे आगरा, अलीगढ़, प्रयागराज, बरेली, गोरखपुर, झांसी। इसका सीधा सा मतलब यही है कि मुंबई में रहने वाला कैंडिडेट अगर हिंदी में कंफर्टेबल है तो वो एलपीटी हिंदी में क्वालिफाई कर लेगा, हिंदी में उसके पास प्रूफ है और सब कुछ ठीक है, तो उसको पेपर देने के लिए यूपी या फिर उत्तराखंड में आना पड़ेगा। अगर आप पटना के लिए अप्लाई कर रहे हो तो गाइस बिहार या झारखंड आपको जाना पड़ेगा पेपर देने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पर। तो क्लियरली यही हो गया कि आप दिल्ली में रहकर आप पेपर नहीं दे पाओगे अगर आप यूपी, अगर आप लखनऊ कानपुर का अप्लाई कर रहे हो इस ऑफिस के लिए या फिर आप पटना ऑफिस के लिए, ठीक है। तो आपको ट्रेवल तो करना पड़ेगा। तो ये वाली चीज़ आपकी यहाँ से डाउट क्लियर हो गया, ठीक है। अब जैसे कि लोग पूछ रहे हैं कहाँ से अप्लाई करें, तो सिंपल सा फंडा है, जहाँ पर वैकेंसी आपको ज़्यादा दिख रही है आप वहाँ से अप्लाई करो। और दूसरी कंडीशन आप अपनी ये देख लो कि मैं एलपीटी में कंफर्टेबल हूँ, तो फिर उसके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यही क्राइटेरिया आपको रखना है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जहाँ पर वैकेंसी ज़्यादा है देखो कंपटीशन तो वहाँ पर होगा, कंपटीशन हर एक सीट पर अच्छा खासा होगा। लेकिन गाइस ये आपको मैं बताना चाहूँगा कि जो हंड्रेड वाली वैकेंसीज हैं, काफ़ी लोग टूट इन्हीं पे पड़ते हैं यार, वो सोचते हैं चलो भाई अब तो इसी में सिलेक्शन होगा, पचहत्तर वाले में ही हो जाएगा। लेकिन गाइस होने को सिलेक्शन जो थर्टी वन वाली पोजीशन है, थर्टी फाइव वाली है, इसमें भी आपका हो सकता है। तो डरने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, सोचना है कि एक पोजीशन चाहिए तो जी जान लड़ानी है और इसके लिए हमें पेपर क्वालिफाई करना है, ठीक है। और बाकी मैं आपको और भी चीज़ें समझाता रहूँगा, जो आपके डाउट्स हो प्लीज़ नीचे जरूर पूछ लेना। और गाइज इस एग्जामिनेशन के लिए Current Affairs की चिंता आप मत करना, हम लोग Current Affairs का कंप्लीट पैक आपको एग्जाम ओरिएंटेड प्रोवाइड करा रहे हैं, जिसमें अभी केवल एक डिस्काउंट चल रहा है वन फिफ्टी का, तो टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में आपको सारी PDF ए टू जेड, आप इनको प्रिंट निकाल सकते हैं, इनको डाउनलोड कर सकते हैं और आप इनको पढ़ सकते हैं। इसमें क्या क्या है, बहुत यूजफुल चीज़ें हमने रखी हैं। मैं आपको इसके फीचर्स पहले बता दूं। देखो ये जितनी भी PDF है हमने जनवरी 2021 से आपको इस पैकेज में दे रहे हैं, लेकिन गाइज 2022 की सारी PDF आपको पैकेज में मिलेंगी। तो जब आपका मेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा तो उस दौरान आपको सारी फाइल्स मिलेंगी, ठीक है। अब ये आप देखकर चलो कि हमारा अप्रैल के आसपास में हमें पढ़ना पड़ेगा। तो जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये आप 2022 की सारी PDF आपको मिलेंगे। और 500 MCQs हर एक मंथ के हमने Detailed Analysis के साथ में रखे हैं। ओनली MCQ भी मिलेंगे, 1 Liner भी मिलेंगे और डेली, वीकली और मंथली जो बड़े वीडियोस हैं वो भी आपको हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है। और साथ में Special Static GK के सेशंस भी हैं। तो ये काफ़ी वर्ती है, एक प्लेस पर आपकी Current Affairs की सारी तैयारी हो जाएगी। नीचे मैं डायरेक्टली आपको लिंक दे रहा हूँ, आप जाएं और इनको देख लें, ठीक है। और इसमें कुछ डेमो PDF भी हैं, वो भी आप विजिट कर सकते हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में। और ये आपने कोर्स कंटेंट यहाँ पर देख लिया होगा, तो उसमें सारी चीज़ें हमने एक एक करके दे रखी हैं। जैसे को बजट पूरा डिस्कस किया था, प्रो Current Affairs आप देखोगे 2022, तो इसमें जनवरी फरवरी आपको हर एक पूरा पूरा मंथ यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। अब जो क्वेश्चंस हैं वो आपके कंप्लीट एक फॉर्मेट में है, ठीक है, जो हम लोग डिस्कस करते हैं Detailed Analysis में, ठीक है। या आप लोग मोबाइल पर PDF पढ़ सकते हो। देखो जैसे जो भी चीज़ आ रही है ना उसकी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पर दे रखी है। ये तो केवल पीपीटी अपलोडेड है, लेकिन आपको Print Friendly PDF मिलेगी ताकि आप कम पेजेस में इसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। और क्वेश्चंस इसी फॉर्मेट में रहेंगे। पहला जैसे आपको इंग्लिश हिंदी दोनों साइमल्टेनियसली मिलेगा, ऑप्शंस इंग्लिश में मिलेंगे और जो डिटेल्ड रिसर्च है वो आपको इंग्लिश में मिलेगी, ठीक है। तो आप लोग इसको एक बार देख सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप इसको प्रिंट आउट निकालें, पढ़ें ऐप पर, कुछ भी करें, वो आपको कंफर्टेबल के हिसाब से हमने सारी चीज़ें प्रोवाइड करा रखी है। और मंथली में लगभग 200 पेजेस का हमने PDF मॉड्यूल रखा है, एक मंथ में 200 के आसपास पेजेस है। तो क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे कवर कर रखे हैं, कुछ भी इसमें छोड़ा नहीं है, ठीक है। तो आप इसको एक बार ऑप्ट कर सकते हैं। बाकी अपना Form apply करें और अगर कोई सवाल है तो प्लीज़ नीचे जरूर पूछें। Thank you guys, have a good day all of you. Once again we will meet in a next video.